कर्नाटक चुनाव के नतीजों को आए दिन बीत तीन दिन बीत चुके हैं, लेकिन कांग्रेस अब तक अपने मुख्यमंत्री का नाम नहीं तय कर पाई है। दिल्ली में आज एक बार फिर सुबह ग्यारह बजे कांग्रेस नेताओं की बैठक होगी। पहले पर्यवेक्षक कांग्रेस अध्यक्ष से मुलाकात करेंगे, उसके बाद सीएम पद के दोनों दावेदार खड़गे और शिवकुमार गांधी परिवार से मुलाकात कर सकते हैं।
कर्नाटक में प्रचंड जीत हासिल कर चुकी कांग्रेस के लिए विधायक दल के नेता का नाम फाइनल करना इस जीत से बड़ी चुनौती बन गया है। विधानसभा चुनावों के नतीजों को 100 घंटे बीतने वाले हैं, लेकिन राज्य अब तक अपने सीएम का इंतजार कर रहा है। दिल्ली में आज एक बार फिर सुबह 11 बजे कांग्रेस की बैठक होगी। पहले पर्यवेक्षक कांग्रेस अध्यक्ष से मुलाकात करेंगे, उसके बाद सीएम पद के दोनों दावेदार खड़गे और गांधी परिवार से एक दौर की मुलाकात कर सकते हैं। सूत्रों के मुताबिक शायद आज सोनिया गांधी दिल्ली पहुंचेंगी। इन मुलाकातों के बाद माना जा रहा है कि कांग्रेस अध्यक्ष खड़गे आज सीएम के नाम का ऐलान कर सकते हैं, लेकिन बात dk shivakumar पर आकर रुक जाती है। दरअसल सीएम पद के दावेदार dk shivakumar को तीन डिप्टी सीएम का फॉर्मूला पसंद नहीं है। खबर आ रही है कि डीके सीएम नहीं बनने की स्थिति में siddaramaiah की जगह किसी और को सीएम बनाए जाने के पक्ष में है। आज सोनिया गांधी dk shivakumar से मुलाकात कर सकती हैं। कहा जा रहा है कि सोनिया गांधी के समझाने से dk shivakumar मान जाएं।
कर्नाटक में सीएम को लेकर दो नामों पर अब तक चर्चा चल रही है और इस बीच एक और दावेदार सीएम पद की रेस में शामिल हो गया। उधर दिल्ली में मंगलवार को राहुल गांधी ने मल्लिकार्जुन खड़गे से मुलाकात की। दोनों नेताओं के बीच सीएम के नाम पर बात हुई।
कर्नाटक में सीएम के नाम के लिए मुलाकातों का दौर तो जारी है, लेकिन अब तक इस मुद्दे पर कांग्रेस किसी नतीजे पर नहीं पहुंची है। दिल्ली में मंगलवार को राहुल गांधी ने मल्लिकार्जुन खड़गे से मुलाकात की। राहुल गांधी ने खड़गे से मुलाकात करते हुए कहा कि कर्नाटक उनका गृह राज्य है और सोनिया गांधी उनके फैसले से सहमत रहेंगी, इसलिए उन्हें सोनिया गांधी से पूछने की जरूरत नहीं है। मीटिंग में राहुल गांधी ने ऑब्जर्वर की रिपोर्ट देखने से भी मना किया। उन्होंने कहा कि वो सिर्फ इतना चाहते हैं कि जो गवर्नमेंट फॉर्मेशन में हो वो जनता के मैंडेट का प्रतिनिधित्व करे। उन्होंने कहा कि गरीबों, पिछड़ों, महिलाओं और माइनॉरिटी ने हमें वोट दिया है, इसलिए सरकार के कैबिनेट को उनका प्रतिनिधित्व करना चाहिए। साथ ही जो पांच गारंटी का वायदा कांग्रेस ने किया था उसे पूरा किया जाए। इस बीच कर्नाटक में कांग्रेस इस बात का मंथन भी कर रही है कि dk shivakumar और siddaramaiah में किसे मुख्यमंत्री बनाया जाए, लेकिन इसी बीच पूर्व डिप्टी सीएम जी परमेश्वर ने अपनी दावेदारी ठोक दी है।
और इस बीच कर्नाटक से ही एक और बड़ी खबर आई, जहां बीजेपी के पूर्व विधायक ने अपनी हार पर धमकी भरा भाषण दे डाला है।
घर की छत से भाषण दे रहे ये बीजेपी के पूर्व विधायक हैं, नाम है प्रीतम गौड़ा। हालांकि खत्म हुए चुनावों में कर्नाटक के हसन नगर निर्वाचन क्षेत्र से इनकी हार हुई है और इस हार से वो बेहद नाराज हो गए हैं। उनके घर जमा हुए समर्थकों को उन्होंने घर की छत से संबोधित किया और साफ-साफ लफ्जों में कहा कि वो उन्हें हराने वालों को सबक सिखाएंगे।
ಈಗ ಐದು ವರ್ಷಗಳ ಕಾಲ ಯಾವ ರೀತಿಯಾಗಿ ಐದು ವರ್ಷ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದೀವಿ. ಕೋವಿಡ್ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಮನೇಲಿ ಮಲಗಿದ್ರು, ಅನೇಕ ಕಷ್ಟ ಸಂದರ್ಭಗಳಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರೂ ಮಲಗಿದ್ರು, ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದವರೆಲ್ಲ ನಾವಿಲ್ಲಿದ್ದೀವಿ. ಜನರು ಮರ್ತಿರೋದಿಲ್ಲ. ಆದ್ರೆ ಒಂದು ವರ್ಗದ ಜನ ಏನ್ ನಮಗೆ ತೋರಿಸಿದ್ದಾರೆ, ಆ ವರ್ಗದ ಜನರಿಗೆ ಮುಂದಿನ ದಿನಗಳಲ್ಲಿ ನಾವೇನು ಅಂತ ಹೇಳಿ ಹೇಳಿ ಈ ಚಂದ್ರ ಸೂರ್ಯ ಇರೋದು ಎಷ್ಟು ಸತ್ಯ ಅಷ್ಟು ಸತ್ಯ ಹಾಸನದಲ್ಲಿ ನಾನು ತೋರಿಸ್ತೀನಿ. ಆ ವರ್ಗ.
आपको बता दें कि प्रीतम गौड़ा को जेडीएस के एचएस प्रकाश ने सात हजार आठ सौ चौवन वोटों से हरा दिया था। बात 2018 की करें तो उस साल प्रीतम गौड़ा ने जेडीएस के ही एचएस प्रकाश को 13,000 से ज्यादा वोटों से हरा दिया था।
पश्चिम बंगाल।